ख्वाबों की दुनिया मुकम्मल कहाँ है, जीने की ख्वाहिश।
So hey guys, welcome to a new KineMaster status video. और आज की इस वीडियो में हम आपको काइनमास्टर में इस तरह के लिरिकल वीडियो को एडिट करना सिखाएंगे। सो, बगैर टाइम ज़ाया किए हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं अपने काइनमास्टर के स्क्रीन पे आ चुका हूँ और यहाँ से आपने क्रिएट न्यू में जाना है। यहाँ से आपने sixteen into nine ratio select करके नेक्स्ट करना है। और सबसे पहले आपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है और आपने इस वीडियो को पहले डाउनलोड करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। और उसके बाद आपने इसके टाइमिंग को थोड़ा सा बढ़ा देना है। उसके बाद यहाँ से आपने ऑडियो में आना है और अपने सॉन्ग को इंपोर्ट करना है जिसका आपने लिरिकल वीडियो बनाना है। आपने इस प्लस पे क्लिक करना है। इस तरह ये नीचे इंपोर्ट हो जाएंगे। यहाँ से मैं इसको थोड़ा स्ट्रेच आउट करता हूँ। यहाँ से आपने लेयर में आना है, यहाँ से टेक्स्ट में जाना है और lyrics का पहला लाइन टाइप करना है। यहाँ से आपने इसको ओके करना है। उसके बाद आपने इस टेक्स्ट को ब्लैक कलर में कन्वर्ट करना है। आपने यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ से आपने ब्लैक सेलेक्ट करना है और यहाँ से हमने इसका फ़ॉन्ट भी चेंज करना है। आपने इस डबल ए पे टैप करना है। यहाँ से आप अपनी मर्जी का कोई भी फ़ॉन्ट सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे मैं एक सिंपल फ़ॉन्ट सेलेक्ट करता हूँ, ये वाला। और आपने इसकी साइज़ को थोड़ा सा बड़ा करना है और इसको यहाँ पर एडजस्ट करना है। और उसके बाद आपने सॉन्ग को प्ले करना है और जिस जगह पे पहला lyrics ख़त्म हो जाए आपने उससे आगे वाले टेक्स्ट को डिलीट करना है। यहाँ से मैं इसको रिमूव करता हूँ। उसके बाद यहाँ पे हमने एक एनिमेशन ऐड करना है। आपने टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है, यहाँ से इन एनिमेशन में आना है और आपने यहाँ से वाइब राइट सेलेक्ट करना है, ये वाला। यहाँ से आपने इसकी स्पीड को 0.5 रखना है और यहाँ से आपने इसको ओके करना है। उसके बाद आपने इस टेक्स्ट में एक की फ्रेम ऐड करना है। अगेन टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है। यहाँ से आपने इस चाबी पे टैप करना है और यहाँ से आपने सेंटर में आना है। आपने इस प्लस पे क्लिक करना है। उसके बाद आपने वीडियो के एंड में आना है। अगेन इस प्लस पे क्लिक करना है और यहाँ से आपने थोड़ा सा पीछे आना है, यहाँ तक। अगेन इस प्लस पे क्लिक करना है और टेक्स्ट को थोड़ा सा बड़ा करना है, कुछ इस तरह से। यहाँ से आपने इसको ओके करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे पहले टेक्स्ट का काम मुकम्मल हो चुका है। उसके बाद हमने एक इमोजी वाला टेक्स्ट भी ऐड करना है। अगेन आपने लेयर में आना है, यहाँ से टेक्स्ट में जाना है, यहाँ पे आपने कोई स्पेल टाइप करना है और अगेन आपने इसके कलर को ब्लैक करना है। और उसके बाद अगेन आपने इस डबल ए पे टैप करना है। यहाँ से आपने माई फॉन्ट्स में आना है और यहाँ से आपने एक इमोजी वाला फॉन्ट सेलेक्ट करना है। यहाँ पे मैं ये वाला सेलेक्ट करता हूँ। अगेन आपने यहाँ से एडिट में आना है और यहाँ पे आप जो भी स्पेल टाइप करेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको डिफरेंट किस्म के इमोजी मिलेंगे।
यहाँ पे मैं फ़िलहाल ये सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ से आपने इसको ओके करना है और अगेन आपने इसकी साइज़ को थोड़ा इंक्रीज़ करना है और आपने इसको ड्रैग करके यहाँ पे लगाना है और अगेन आपने इसके एक्स्ट्रा पार्ट को रिमूव करना है। अगेन आपने यहाँ से टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है। अगेन आपने इन एनिमेशन में आना है। अगेन आपने वाइब राइट सेलेक्ट करना है और इसकी स्पीड को आपने अगेन 0.5 रखना है। यहाँ से आपने इसको ओके करना है और अगेन आपने इसमें की फ्रेम ऐड करना है। पहले टेक्स्ट में हमने जिस तरह का की फ्रेम ऐड किया था बिल्कुल इसी तरह का की फ्रेम इसमें भी ऐड करना है। आपने इस की पे क्लिक करना है। यहाँ से अगेन आपने सेंटर में आना है। आपने इस प्लस पे क्लिक करना है। अगेन आपने टेक्स्ट के एंड में आना है। अगेन इस प्लस पे क्लिक करना है और थोड़ा सा पीछे आना है। अगेन इस प्लस पे क्लिक करना है और आपने इमोजी के साइज को थोड़ा सा बड़ा करना है। यहाँ से आपने इसको ओके करना है और अगर मैं इसको प्ले करूं तो यहाँ पे ये कुछ इस तरह से वर्क करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे पहले टेक्स्ट का काम मुकम्मल हो चुका है और आगे के टेक्स्ट लिखने के लिए आपने जस्ट इनके कॉपीज बनाते जाना है। यहाँ से मैं पहले टेक्स्ट को सिलेक्ट करता हूँ। यहाँ से आपने थ्री डॉट्स में आना है। यहाँ से आपने इसका डुप्लीकेट बनाना है और इसको ड्रैग करके आपने यहाँ पे लगाना है और आपने lyrics का दूसरा लाइन टाइप करना है और अगेन आपने इमोजी वाले टेक्स्ट का भी कॉपी बनाना है। अगेन थ्री डॉट्स में आना है। अगेन डुप्लीकेट पे क्लिक करना है और इसको ड्रैग करके यहाँ पे लगाना है और अगेन आपने यहाँ पर क्लिक करना है और कोई दूसरा इमोजी सेलेक्ट करना है। यहाँ पे मैं ये सेलेक्ट करता हूँ। यहाँ से आपने इसको ओके करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे दूसरे lyrics का भी काम मुकम्मल हो चुका है और इसी तरह आपने आगे के lyrics को भी ऐसे ही लिखते जाना है। यहाँ पे मैं वीडियो को थोड़ा स्किप करता हूँ ताकि हमारा टाइम बचे।
अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने इस सॉन्ग के छह lyrics लिख दिए हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमने इसमें एक कलर इफेक्ट ऐड करना है। अगेन आपने लेयर में आना है, यहाँ से मीडिया में जाना है, यहाँ से इमेजेस में जाना है और कोई बैकग्राउंड सेलेक्ट करना है और उसके बाद आपने इसको रोटेट करना है और यहाँ से आपने आना है क्रॉपिंग में। मास्क को आपने इनेबल करना है, फीदर को आपने थर्टी तक लाना है और आपने इसको कुछ इस तरह से क्रॉप करना है। यहाँ से आपने इसको ओके करना है और आपने इसके शेप को बड़ा करना है कुछ इस तरह से और इसको ड्रैग करके यहाँ पे लगाना है। उसके बाद आपने यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको जो भी कलर पसंद है आप उसको सेलेक्ट कीजिए। यहाँ पे मैं फर्स्ट पिंक सेलेक्ट करता हूँ और अगेन आपने इसके एक्स्ट्रा पार्ट को रिमूव करना है।
और अगेन हमने इसमें एक की फ्रेम ऐड करना है। आपने इस बैकग्राउंड को सिलेक्ट करना है, यहाँ से आपने इस की पे क्लिक करना है। उसके बाद आपने यहाँ से एंड में आना है, अगेन इस प्लस पे क्लिक करना है और आपने इसको ड्रैग करके इस साइड में लाना है। यहाँ पे, यहाँ से आपने इसको ओके करना है। अगेन हमने इस कलर को सिलेक्ट करना है, यहाँ से आपने ब्लेंडिंग में आना है, यहाँ से आपने स्क्रीन सेलेक्ट करना है और यहाँ से आपने इसको ओके करना है। और उसके बाद यहाँ पे हमने इसमें एक दूसरा कलर भी ऐड करना है। अगेन आपने इस कलर को सिलेक्ट करना है, यहाँ से आपने थ्री डॉट्स में आना है, यहाँ से आपने इसका डुप्लीकेट बनाना है और अगेन आपने इस कलर पे क्लिक करना है और कोई दूसरा कलर सेलेक्ट करना है। यहाँ से मैं ग्रीन सेलेक्ट करता हूँ और उसके बाद यहाँ से आपने इस ग्रीन कलर को सिलेक्ट करना है, यहाँ से आपने इसको ड्रैग करके थोड़ा सा इस साइड में लाना है यहाँ पे। उसके बाद अगेन आपने यहाँ से एंड में आना है और अगेन आपने इसको ड्रैग करके थोड़ा इस साइड में लाना है यहाँ पे। यहाँ से आपने इसको ओके करना है। और अगर मैं इसको प्ले करूँ तो यहाँ पे हमारा बहुत ही कमाल का कलरफुल टेक्स्ट इफेक्ट बन चुका है। और आगे के टेक्स्ट में इस इफेक्ट को अप्लाई करने के लिए अगेन आपने इसके कॉपीज बनाते जाना है। अगेन आपने इसको सेलेक्ट करना है, अगेन थ्री डॉट्स में आना है और आपने इसको ड्रैग करके यहाँ पे लगाना है। अगेन आपने इस ग्रीन कलर को सिलेक्ट करना है और इस टेक्स्ट में हमने दो अलग कलर सेलेक्ट करने हैं। अगेन आपने फर्स्ट टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है, यहाँ से आपने कलर में आना है और इस बार एक मैं रेड सेलेक्ट करता हूँ और उसके बाद आपने सेकंड वाला सेलेक्ट करना है, अगेन कलर में आना है और यहाँ से मैं ब्लू सेलेक्ट करता हूँ, यहाँ से आपने इसको ओके करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा बहुत ही कमाल का कलरफुल टेक्स्ट इफेक्ट बन चुका है और इसी तरह आपने आगे वाले टेक्स्ट में भी ऐसे ही कलर ऐड करते जाना है। अगेन यहाँ पे मैं वीडियो को थोड़ा स्किप करता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है और फाइनली एक बार मैं आपको ये वीडियो प्ले करके दिखाता हूँ। और उसके बाद आपने इस ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से आपने इसको सेव करना है।